नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर, जहां हम आपको नए और क्रिएटिव बिजनेस आइडियाज के बारे में बताते हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे सात ऐसे बिजनेस आइडियाज के बारे में जिन्हें आप बिना किसी कैपिटल के शुरू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। freelancing राइटिंग। अगर आपके पास कोई स्किल है जैसे कि freelancing राइटिंग, तो आप freelancing के जरिए घर बैठे पैसा कमा सकते हैं। यदि आपके पास शब्दों के साथ कोई रास्ता है तो ऑनलाइन कई प्लेटफॉर्म हैं जहां आप फ्रीलांस राइटिंग गिग्स पा सकते हैं, जैसे कि आप अपवर्क, freelancing और फाइवर जैसी वेबसाइट्स पर अपने प्रोफाइल बनाकर क्लाइंट्स से काम ले सकते हैं। contentcreation. आजकल यूट्यूब, इंस्टाग्राम और टिकटॉक जैसे प्लेटफॉर्म्स पर कंटेंट क्रिएटर्स की बहुत डिमांड है। आप वीडियो, आर्टिकल्स या पॉडकास्ट बना सकते हैं और ऐसी सामग्री बना सकते हैं जिसे देखने में लोगों को आनंद आएगा। अपनी क्रिएटिविटी का इस्तेमाल करके आप एक बड़ी ऑडियंस बना सकते हैं और ब्रांड से स्पॉन्सरशिप्स ले सकते हैं। socialmedia मैनेजमेंट। आजकल हर बिजनेस को socialmedia पर अपनी प्रेजेंस चाहिए होती है। अगर आपको socialmedia की अच्छी समझ है तो आप छोटे बिजनेस के लिए socialmedia मैनेजमेंट का काम कर सकते हैं। इसमें आप उनकी पोस्ट्स, कैंपेन्स और एंगेजमेंट्स को मैनेज करेंगे। virtualassistant. सबसे पहले हम समझते हैं कि virtualassistant होता क्या है। एक virtualassistant एक ऐसा व्यक्ति होता है जो रिमोटली काम करता है और विभिन्न प्रकार की एडमिनिस्ट्रेटिव, क्रिएटिव और टेक्निकल सेवाएं प्रदान करता है। इसमें email management, appointment scheduling, data entry, socialmedia management और भी बहुत कुछ शामिल है। blogging. अगर आपको लिखने का शौक है तो आप blogging शुरू कर सकते हैं। इसमें आपको सिर्फ एक कंप्यूटर और इंटरनेट की जरूरत होती है। अपने ब्लॉग पर क्वालिटी कंटेंट पोस्ट करें और धीरे-धीरे एड्स और अफिलिएट मार्केटिंग के जरिए पैसा कमाएं। ऑनलाइन ट्यूटरिंग। अगर आप किसी सब्जेक्ट में एक्सपर्ट हैं तो आप ऑनलाइन ट्यूटरिंग शुरू कर सकते हैं। आप जूम, स्काइप या किसी अन्य प्लेटफॉर्म का उपयोग करके स्टूडेंट्स को पढ़ा सकते हैं। इसके लिए आपको किसी इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है। consulting. अगर आप किसी फील्ड में एक्सपर्ट हैं तो आप consulting का काम शुरू कर सकते हैं। यह बिजनेस मॉडल भी बिना किसी कैपिटल के शुरू किया जा सकता है। आप अपनी नॉलेज और एक्सपर्टाइज का उपयोग करके अन्य कंपनियों या व्यक्तियों को सलाह दे सकते हैं। इसके लिए लिंक्डइन और socialmedia प्लेटफॉर्म्स का उपयोग करके आप अपने क्लाइंट्स ढूंढ सकते हैं।
तो दोस्तों, तो ये थे सेवन बिजनेस आइडियाज जिन्हें आप बिना किसी कैपिटल के शुरू कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके कोई सवाल हैं या सुझाव हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।